हेलो व्यूवर्स वेल्कम टू माय होम आइडिया चैनल टूड़े आइविल शो यू हाव टू मेक स्पाइसी फ्रेंच टोस्ट फ्रेंच टोस्ट बनाने के लिए हमें चाहिए तीन अंडे उनको एक बावल में फेंट ले अभी हम एट करेंगे आधी कटी हुई गाजर इसको हमने क्यूप्स में काट लिया है आधी कटी हुई कैप्सिकम फोर ग्रीन चिलीज थोड़े से कोरियंडर लीव्स और आधी कटी हुई प्यास और इसमें हम एट कर रहे हैं 125 ml मिल्क और हाफ टी स्पून रेट चिली पावडर, हाफ टी स्पून साल्ट, हाफ टी स्पून क्यूमन सीड्स, हाफ टी स्पून हल्दी और 40 स्पून मौजरेला चीज इसके जगा पे आप कोई और चीज भी यूज़ कर सकते हो जो आपके पास अवेलेबल हो और सारे इनकी डिरेंस को हम अच्छे से मिक्स करेंगे फोक की मदद से अभी एक फ्राइपान लें उसमें वन टेबल स्पून ओयलेट करें और उसको थोड़ा प्री हीट होने दें इस बेट के स्लाइस को इस मिक्स्चर में दोनों साईट से इस तरह से डिप कर लें हम यहां पर ब्राउन ब्रेट का यूज़ कर रहे है क्योंकि ब्राउन ब्रेट हील्फ के लिए अच्छी होती है है अगर आपको वाइट ब्रेड पसंद है तो आप वाइट ब्रेड भी यूज़ कर सकते हैं अभी हमारा पेन प्री हीट हो चुका है तो हम हाथ की मदद से इस ब्रेड के स्लाइस को पेन में रखेंगे और दोनों साइट से वेजिटेबल्स लगाएंगे ताके अच्छा सा ल ब्राउन स्पोर्स भी आ गया और बहुत ही अच्छा सा लुक आया है और फ्रेंच ट्रोस्ट डेडी हो चुका है इतने मसाले में से हम पांच प्रेड का फ्रेंच ट्रोस्ट बना सकते हैं और यह आप जरूर ट्राइ कीजिएगा और बताईएगा के आपको केसा लगा और बहुत ही एजी रेसिपी है प्लीज डोंट फोर्गेट तो मै चैनल लाइक सब्सक्राइब और शेयर विट यार फैमली और फ्रेंद्स